Hello everyone, welcome to our YouTube channel target for IQ. मैं अनामिका डागर आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ Muslim law की सीरीज। अपने आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं मैरिज इन Muslim law, जिसे कि मुस्लिम विधि में क्या कहा जाता है, शादी को क्या कहा जाता है, विवाह को निकाह कहा जाता है। ओके, सबसे पहले हम देखेंगे कि मुस्लिम विधि में विवाह की अवधारणा क्या है, कंसेप्ट क्या है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि विवाह के उद्देश्य क्या हैं, ऑब्जेक्ट्स क्या हैं। उसके बाद देखेंगे मुस्लिम विवाह की प्रकृति क्या है, नेचर क्या है Muslim law के अंतर्गत शादी का। उसके बाद हम देखेंगे मान्य विवाह के लिए आवश्यक बातें क्या हैं, जैसे कि कंडीशन, जैसे कि कंडीशन कहाँ बताई गई थी, हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन फाइव में बताई गई थी, conditions of valid Hindu marriage. Okay, इसके बाद हम देखेंगे प्रस्ताव और स्वीकृति, इसमें क्या है, शर्तें हैं, सक्षम पक्षकार होने चाहिए, विधिक अनर्हता का अभाव होना चाहिए। ओके, सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं मुस्लिम विधि में विवाह की अवधारणा से कि कंसेप्ट क्या है मुस्लिम विधि में शादी का। तो कहा गया है कि विवाह एक संस्था है। मुस्लिम विवाह में क्या कहा गया है, विवाह को एक संस्था कहा गया है और यह संस्था मानव सभ्यता का आधार है। ओके, क्या है, विवाह एक संस्था है, इंस्टीट्यूशन है और यह संस्था मानव सभ्यता का आधार है। कुरान में लिखा हुआ है कि हमने पुरुषों को स्त्रियों पर हाकिम, जिसे कि अधिकारी कहते हैं, बनाकर भेजा है। क्या मीन्स है कि पुरुषों को क्या भेजा है, स्त्रियों पर अधिकारी बनाकर भेजा है। और दूसरे शब्दों में मुस्लिम विधि में पत्नी की अधीनता स्वीकार की गई है। क्या माना गया है मुस्लिम विधि में, मुस्लिम विधि में स्त्रियों को पुरुषों के अधीन माना गया है। निकाह विवाह का शाब्दिक अर्थ है स्त्री और पुरुष का यौन संयोग और विधि में इनका अर्थ है विवाह। ओके, बेली के सार संग्रह में विवाह की परिभाषा स्त्री समूह के स्त्री और पुरुष के समागम को वैध बनाने और संतान उत्पन्न करने के प्रयोजन के लिए की गई संविदा के रूप में की गई है। कहाँ पर की गई है? बेली के सार संग्रह में यह बताया गया है कि स्त्री पुरुष के समागम को वैध बनाना और संतान उत्पन्न करने का प्रयोजन के लिए की गई संविदा क्या है, विवाह है। ओके, इसके बाद हम देख लेते हैं कुछ परिभाषाएं। अवधारणा क्या है, कंसेप्ट याद रखना है कि मुस्लिम विधि के अंतर्गत विवाह एक संस्था है, यह संस्था मानव सभ्यता का आधार है। डेफिनेशन देखते हैं। हिदाया ने क्या कहा, हिदाया के अनुसार विवाह एक विधिक प्रक्रिया है। ओके, क्या है, एक विधिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा स्त्री और पुरुष के बीच में समागम और बच्चों की उत्पत्ति तथा औरसीकरण पूर्णतः वैध और मान्य होते हैं। ओके, इसके बाद एक और डेफिनेशन देख लेते हैं न्यायमूर्ति महमूद की। न्यायमूर्ति महमूद ने कहा है कि मुस्लिम विवाह एक विशुद्ध संविदा है। क्या माना है? क्या माना है? एक संविदा माना है न्यायमूर्ति महमूद ने, एक कॉन्ट्रैक्ट माना है, एक प्योर कॉन्ट्रैक्ट माना है मुस्लिम शादी को। ओके, अब्दुल रहीम के अनुसार विवाह की प्रथा में इबादत, धार्मिक कृत्य, मुआमलात, व्यवहारिक कृत्य दोनों गुण पाए जाते हैं। क्या क्या पाया जाता है? धार्मिक एक्ट भी पाए जाते हैं और व्यवहारिक, व्यवहारिक या प्रैक्टिकल एक्ट भी पाए जाते हैं। अर्थात मुस्लिम रिवाजों के अंतर्गत विवाह सार्थ एक व्यवहारिक संविदा होते हुए भी क्या है, एक श्रद्धात्मक या धार्मिक कार्य है। अब्दुल रहीम का एक कथन है जो कि पैगंबर साहब के एक कथन पर आधारित है। पैगंबर साहब ने कहा कि विवाह मेरी सुन्नत है। क्या है? सुन्नत। सुन्नत क्या थी? मीन्स परंपरा, जो कि लोग जीवन के इस ढंग को नहीं अपनाते हैं। क्या कह रहे हैं कि विवाह मेरी एक सुन्नत है, परंपरा है, और जो मेरी इस परंपरा को नहीं अपनाते हैं वो मेरे फॉलोअर नहीं हैं। अन्यत्र पैगंबर ने भी यही कहा है कि इस्लाम में संन्यास नहीं लिया जाता। ठीक है, उन्होंने क्या कहा है कि विवाह मेरी परंपरा है और जो इसे नहीं अपनाते हैं, शादी नहीं करते हैं, वो मेरे फॉलोअर नहीं कहला सकते। ओके, हिदाया ने एक जगह कहा कि विवाह एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसका ऑब्जेक्ट संतान को उत्पन्न करना है। ओके, क्लियर है? और अगर हम मुस्लिम विधि के अनुसार देखें तो मुस्लिम विधि के अनुसार विवाह पक्षों के बीच और उनमें से प्रत्येक और सम्मेल से उत्पन्न संतान के बीच अधिकारों और कर्तव्यों के सर्जन करने, स्त्री पुरुष के समागम को वैध बनाने, संतान उत्पन्न करने और उसे वैध बनाने और समाज के हित में सामाजिक जीवन को नियमित करने के उद्देश्य की पूर्ति के लिए की गई एक संविदा है। क्लियर है? तो अगर हम इसका टोटली मीनिंग देखें तो ये कहना चाहता है कि जो शादी है, जो निकाह है मुस्लिम विधि के अंतर्गत, वो पारस्परिक उपभोग मीन्स समामेलन और संतान की उत्पत्ति तथा उनके औरसीकरण के उद्देश्य से एक स्त्री और एक पुरुष के बीच किया जाने वाला एक स्थायी और अप्रतिबंधित व्यवहार संविदा है। ठीक है, तो कुल मिलाकर अगर हम देखें तो मुस्लिम विधि के अंतर्गत क्या बोला गया है, निकाह को क्या बोला गया है, निकाह को एक संविदा माना गया है, है ना, जिसका उद्देश्य क्या है कि पति और पत्नी समामेलन करके संतान उत्पन्न करे और क्या करें, उनको, उनको क्या, उनको जायज के वो संतान अगर उत्पन्न होती है पति और पत्नी से तो वो क्या कहलाए, वो जायज कहलाए। क्लियर है? इसके बाद देखते हैं विवाह का उद्देश्य। निकाह आ गया ना समझ में? निकाह क्या है? निकाह है एक संस्था और यह संस्था मानव सभ्यता का आधार है। और पैगंबर मोहम्मद साहब ने कहा है कि यह एक मेरी सुन्नत है, मेरी परंपरा है और जो इसे पूरा नहीं करते वो मेरे फॉलोवर नहीं हैं। विवाह के उद्देश्य देख लेते हैं। विवाह के उद्देश्य पांच बताए गए हैं। फर्स्ट, काम वासना का नियमन।
सेकंड, वंश की वृद्धि हो सके। थर्ड, गृहस्थ जीवन का नियमन हो सके। फोर्थ, पत्नी और बच्चों की देखभाल और ज़िम्मेदारी में आत्मसंयम बनाया जा सके और सदाचारी बच्चों का पालन किया जा सके। ठीक है, उद्देश्य क्या है? पाँच उद्देश्य हैं, क्लियर हो गए कि गृहस्थ जीवन बस जाए, वंश में वृद्धि हो जाए, काम वासना की पूर्ति हो जाए, पति और बच्चों की देखभाल पूरी तरीके से हो सके और सदाचारी बच्चों का पालन पोषण हो सके। ये है विवाह के उद्देश्य। ओके, हदाया ने विवाह के तीन उद्देश्य बताए हैं। फर्स्ट समागम, सेकंड संगति और थर्ड समान इच्छा। क्लियर है? पैगंबर मोहम्मद साहब ने कहा है कि पुरुष स्त्रियों से विवाह उनकी धर्मनिष्ठा, संपत्ति या उनके सौंदर्य के लिए करते हैं। किस लिए करते हैं? उनकी धर्मनिष्ठा, संपत्ति या उनके सौंदर्य के लिए करते हैं, परंतु उनमें विवाह केवल धर्मनिष्ठा के लिए ही करना चाहिए। किसके लिए करना चाहिए? धर्मनिष्ठा के लिए करना चाहिए, ना कि उनके सौंदर्य और संपत्ति के लिए करना चाहिए। अब देख लेते हैं मुस्लिम विवाह की प्रकृति क्या है या नेचर क्या है मुस्लिम शादियों का। कुछ विधि शास्त्रियों ने मुस्लिम विवाह को पूर्ण रूपेण एक सिविल संविदा माना है, जबकि कुछ इसे धार्मिक संस्कार मानते हैं। क्या मानते हैं? कुछ क्या मानते हैं? कुछ कहते हैं कि मुस्लिम विधि, मुस्लिम विवाह क्या है? मुस्लिम विधि के अंतर्गत एक संविदा है। और कुछ क्या मानते हैं? कुछ कहते हैं कि वो संविदा नहीं है, वो धार्मिक संस्कार है। सबसे पहले देख लेते हैं कि ये जो मुस्लिम विवाह है उसे धार्मिक कैसे कहा जाता है, जा सकता है, है ना। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। मुस्लिम विधि में कुछ विधि शास्त्रियों ने कहा कि मुस्लिम विधि के अंतर्गत जो निकाह है वो एक धार्मिक संस्कार है, है ना। और इस बात को कुछ न्यायालय ने भी पुष्ट किया है। अनीसा बेगम बनाम मोहम्मद इस्तीफा के एक मामले में, जिसमें कि मुख्य न्यायाधीश शाह सुलेमान थे, उन्होंने एक अत्यंत संतुलित दृष्टिकोण अपनाते हुए ये निर्धारित किया था कि मुस्लिम विवाह एक संविदा और धार्मिक संस्कार दोनों हैं, है ना। अब्दुल कादिर के निर्णय का पुनरावलोकन करते हुए, रिव्यू करते हुए न्यायाधीश सुलेमान ने विचार अनीस बेगम के मामले में व्यक्त किया था। उन्होंने कहा था कि मुस्लिम विवाह एक सिविल संविदा ही नहीं बल्कि एक धार्मिक संस्कार भी है, क्योंकि उन्होंने अधिक आधिकारिक सामग्री भी इस विषय में एकत्रित की है। यद्यपि विद्वान मुख्य न्यायाधीश ने स्वयं विवाह को संस्कार नहीं कहा है, लेकिन जिस संदर्भ में उन्होंने कहा है उससे यह स्पष्ट हो जाता है कि उन्होंने मौलवी समीउल्लाह के विचार की पुष्टि की है। अगर हम धार्मिक पहलू पर विचार करें तो हम देखेंगे कि मुस्लिम विवाह एक इबादत है, एक पूजा संबंधी कार्य है, क्योंकि मोहम्मद पैगंबर साहब ने कहा है कि विवाह शारीरिक रूप से स्वस्थ और सक्षम मुस्लिम के लिए आवश्यक है। पैगंबर मोहम्मद साहब कहते हैं कि ए लोगों, तुम में से जो भी काबिल है उन्हें शादी करनी चाहिए, क्योंकि यह तुम्हारे अनैतिक देखने पर प्रतिबंध लगाती है और जो लोग इस योग्य नहीं है उन्हें ऐसे ही रहने दो। ठीक है, वो कहते हैं, हदीस में कहा गया है कि जो व्यक्ति शादी करते हैं वो अपना आधा धर्म पूरा कर लेते हैं और बचा हुआ धर्म, बचा हुआ जो धर्म होता है वो अल्लाह से डरकर सदाचार तथा पवित्र जीवन व्यतीत करके पूरा कर सकते हैं। और इस्लाम में संन्यास को मान्यता नहीं दी गई। अगर ऐसे ही हम देखें पैगंबर साहब के अगर कथनों को देखें तो पैगंबर साहब ने क्या कहा था? पैगंबर साहब ने भी यही कहा था कि क्या है निकाह, क्या है, मेरी एक परंपरा है और अगर लोग इसे, इसका पालन नहीं करते वो मेरे फॉलोवर नहीं कहला सकते। ओके, तो इस तरीके से हम मान सकते हैं कि क्या है निकाह एक, निकाह क्या है, एक धार्मिक संस्कार है। फिर हमारा सेकंड फैक्ट आता है जिसमें क्या कहा गया है कि मुस्लिम विवाह क्या है, एक सिविल संविदा है। इसके लिए कुछ देख लेते हैं पॉइंट। फर्स्ट देखते हैं कि विवाह में संविदा जैसे ही प्रस्ताव क्या किया जाता है, सबसे पहले प्रपोजल दिया जाता है। ठीक है, कहा जाता है ना कि आपको क्या विवाह कबूल है, निकाह कबूल है, है ना। सेकंड, दूसरे जो पार्टी होती है, जो सेकंड पक्षकार क्या होता है, वो कहता है कबूल है या फिर कबूल नहीं है, है ना। तो ये कहाँ पर होता है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंतर्गत होता है, प्रपोजल दिया जाता है और एक्सेप्ट किया जाता है उसे। ओके, तो ये हुआ हमारा फर्स्ट फैक्ट जो कि कहता है कि जो निकाह है वो एक सिविल संविदा है। फिर इसके बाद में सेकंड आता है, उसमें कहा गया है कि कोई संविदा आवश्यक की ओर से उसका गार्जियन कर सकता है, है ना। अगर किसी को कोई कॉन्ट्रैक्ट करना है और क्या है, कॉन्ट्रैक्ट करने वाला माइनर है, तो उसकी ओर से क्या कर सकेगा, उसकी ओर से उसका गार्जियन क्या कर सकता है, उस कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। ओके, ठीक इसी तरीके से मुस्लिम विधि में भी बेशक होने के बाद शादी निरस्त हो सकती है यदि शादी किसके द्वारा की कर दी, कर दी गई हो, उसके माइनॉरिटी में उसके गार्जियन के द्वारा कर दी गई हो। मीन्स क्या है कि गार्जियन के द्वारा भी मुस्लिम विधि में निकाह को मंजूरी दी जा सकती है, है ना। लेकिन हिंदू मैरिज एक्ट में हमने ये देखा था कि सेक्शन फाइव में जो क्लोज सिक्स था, जो सिक्स्थ वाली शर्त थी, उसमें 1978 से संरक्षक को, गार्जियन को कंसेंट देने से निरसित कर दिया गया है। ओके, क्लियर है। इसके बाद एक और देख लेते हैं कि व्यक्तिगत हितों के अनुकूल शादी से संबंधित संविदा की शर्तों में विधिक सीमा के अंतर्गत परिवर्तन किया जा सकता है। कि यहाँ पर भी क्या जा, किया जा सकता है, यहाँ शर्तों में परिवर्तन किया जा सकता है। और एक और बात है कि यहाँ पर मेहर बहुत आवश्यक होता है। ठीक है, कि यहाँ पर क्या दिया जाता है, पत्नी को पति के द्वारा मेहर दिया जाता है। जैसे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में क्या मिलता है, कंसिडरेशन मिलता है, प्रतिफल मिलता है, इसी तरीके से यहाँ पर पत्नी को मेहर प्राप्त होता है। क्लियर है? तो इसलिए हम कह सकते हैं कि मुस्लिम विवाह धार्मिक संस्कार और सिविल संविदा दोनों हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं, क्या देखेंगे अब हम? मान्य विवाह के लिए आवश्यक शर्तें देखेंगे कि कौन कौन सी ऐसी शर्तें हैं जो कि मुस्लिम विधि में मुस्लिम विवाह के लिए आवश्यक मानी गई है है ना? जैसे कंडीशन बताई गई थी, कहाँ पर कंडीशन बताई गई थी? हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत 1955 में सेक्शन 5 में क्या बताया गया था? हिंदू विवाह के लिए आवश्यक शर्तें बताई गई थी जिनको फुलफिल करना आवश्यक था किसी भी मान्य विवाह के लिए। इसी तरीके से मुस्लिम विधि में भी कुछ शर्तें बताई गई हैं। ये कौन कौन सी शर्तें हैं देख लेते हैं। सबसे पहले बता दिया कि प्रपोजल होना चाहिए और उस प्रपोजल को एक्सेप्ट किया जाना चाहिए, है ना? क्या होना चाहिए? सबसे पहले प्रपोजल दिया जाए कि क्या आप निकाह करना चाहते हैं। सेकंड स्वीकृति होनी चाहिए, वो कहे कि हाँ मुझे स्वीकार है, कबूल है या फिर कबूल नहीं है। ओके, इसमें आते हैं कुछ फैक्ट। फर्स्ट बताता है कि उपस्थिति, उपस्थिति मीन्स प्रस्ताव और स्वीकृति प्रकट करने वाले शब्दों का उच्चारण दोनों पक्षकार या उनके अभिकर्ताओं जिन्हें कि वकील कहते हैं कि उपस्थिति में इस प्रकार होनी चाहिए कि दोनों पक्षकार एक दूसरे के कथन को सुन लें। ठीक है, कि क्या होना चाहिए जब प्रस्ताव हो, प्रपोजल हो और उसका एक्सेप्टेंस हो तो क्या हो, वो उपस्थिति में होना चाहिए दोनों पक्षकारों की। क्लियर है? इसके बाद है एक बैठक होनी चाहिए कि जो संव्यवहार है, जो ट्रांजैक्शन है, वो एक बैठक में पूरी हो जाना जरूरी है कि एक ही मीटिंग होनी चाहिए, उसी में मीटिंग में क्या होना चाहिए, प्रपोजल भी होना चाहिए और एक्सेप्ट भी होना चाहिए। इसके बाद है फिर साक्षी की गवाह होने चाहिए। सुन्नी विधि के अंतर्गत प्रस्ताव और स्वीकृति दो ऐसे पुरुष या एक पुरुष और दो स्त्री साक्षियों की उपस्थिति में होना जरूरी है जो स्वच्छित होंगे और वयस्क मुसलमान होंगे। क्लियर है? क्या कह रहा है ये कि सुन्नी विधि में साक्षियों की आवश्यकता होती है। सिया सुन्नी विधि में क्या होने चाहिए, दो साक्षी होने आवश्यक हैं। अगर पुरुष हैं तो दो विटनेस होंगे और अगर एक पुरुष है तो एक पुरुष और दो महिला विटनेस होने चाहिए। लेकिन जो सिया विधि है, सिया विधि के अंतर्गत विवाह में साक्षियों की विटनेस की आवश्यकता नहीं मानी जाती और उनके बिना भी क्या माना जाता है, विवाह वैध माना जाता है। इसके बाद है कि इच्छा जो होनी चाहिए, जो उनकी कंसेंट होनी चाहिए वो फ्री होनी चाहिए, स्वतंत्र इच्छा होनी चाहिए और उनकी सहमति होनी चाहिए दोनों पक्षकारों की। क्लियर है? इसके बाद है सक्षम पक्षकार होने चाहिए। सक्षम पक्षकार होने चाहिए, उसमें देखते हैं विवाह की आयु, वयस्कता या आवश्यकों के विवाह में और विवाह में अभिभावकता।
सबसे पहले कहता है कि जो विवाह करने वाले जो पक्षकार हैं वो क्या होने चाहिए? वो पक्षकार सक्षम होने चाहिए। विवाह के दोनों पक्षों में संविदा करने की क्षमता होना जरूरी है, अर्थात उन्हें विवाह के लिए सक्षम होना चाहिए। विवाह की आयु क्या होनी चाहिए? विवाह की आयु क्या होनी चाहिए? विवाह की आयु मुस्लिम विधि के अंतर्गत वयस्कता बुलूग की आयु विपरीत साक्ष्य के अभाव में पंद्रह वर्ष मानी जाती है। वयस्कता या यौवनावस्था का क्या अर्थ है कि जब क्या हो, वो जवान हो जाए, यौवन हो जाए, तो क्या माना जाता है? उनकी विवाह की आयु मानी जाती है। और अगर क्या नहीं किया जा सकता है, है ना, कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं है, तो विवाह की आयु कितनी मानी जाएगी? पंद्रह वर्ष मानी जाती है। ओके, और उसके बाद में है कि अगर पंद्रह वर्ष से कम आयु के लड़के हैं या लड़की है तो उनका विवाह कौन करा सकता है? उनके विवाह उनके विवाह उनके गार्जियन के द्वारा कराया जा सकता है। ओके, आवश्यकों के विवाह और विवाह में अभिभावकता कि अगर पंद्रह साल से कम आयु का लड़का या लड़की है तो कौन करा देगा? उनके गार्जियन करा देंगे। फिर है विधिक अनर्हता का अभाव होना चाहिए, है ना। जैसे सपिंड नातेदारी में निषेध कर दिया था कि कुछ विवाह नहीं होंगे हिंदुओं के बीच में जो सपिंड नातेदारी के अंतर्गत आते हैं, प्रतिषिद्ध नातेदारी के अंतर्गत आते हैं, तो ऐसे ही यहाँ पर बताया गया है कि विधिक अनर्हता का अभाव होना चाहिए। पूर्ण असमर्थता हो सकती है। पूर्ण असमर्थता मीन्स क्या होगा कि वो कहाँ नहीं आते हों, रक्त संबंध में ना आते हों, विवाह संबंध में ना आते हों, धात्रे संबंध में ना आते हों। ओके, इसके बाद है सापेक्ष असमर्थता भी हो सकती है। कौन कौन सी कौन सी हो सकती है? सापेक्ष भी हो सकती है। अब सापेक्ष असमर्थता क्या है, ये भी क्वेश्चन आ जाता है, है ना। तो सापेक्ष असमर्थ।